पंजाब कांग्रेस के नए प्रभारी Devender Yadav अगले हफ्ते यानी 8 जनवरी के आसपास पंजाब के दौरे पे जाएंगे और प्रभारी बनने के बाद वो पहली बार पंजाब पहुंचेंगे और पंजाब के तमाम congress के नेताओं से फीडबैक लेंगे। 2024 का लोकसभा चुनाव है, congress पार्टी एक न्याय यात्रा भी निकालने जा रही है जो मणिपुर से शुरू होकर मुंबई में समाप्त होगा। इन तमाम विषयों पे वो अब congress के जो पंजाब यूनिट है उनके तमाम नेताओं से बातचीत करेंगे। हमारे साथ एक्सक्लूसिव Devender Yadav जी मौजूद हैं। देवेंद्र जी, 8 तारीख से आपका दौरा पंजाब का होने जा रहा है, क्या-क्या प्राथमिकताएं रहेंगी जब आप पंजाब जाओगे?
पहला दौरा है, प्राथमिकताएं क्लियर हैं और प्राथमिकता ये है कि जो हमारा वहाँ पर संगठन है सबसे पहले उसकी इवैल्यूएशन करनी है, उसके पश्चात वहाँ की फीलिंग क्या है, उसको हम कैसे मजबूत कर सकते हैं, 2024 के चुनाव के लिए कितनी तैयार हैं हमारी पार्टी, उसमें क्या-क्या हम चीज़ें कर सकते हैं जिससे कि हमारी मजबूती और बन सके, उन्हीं तमाम मुद्दों पर बात चर्चा की जाएगी। हमने जो पीसीसी की लीडरशिप है उससे मुख्यमंत्री से लेकर जो भी ब्लॉक के हमारे अध्यक्ष हैं, इस दौरान उन सभी से मुलाकात भी होगी और चर्चा भी होगी।
जी, आपकी तरफ से क्या रोड मैप रहेगा 2024 की लोकसभा चुनाव की तैयारी को लेकर, क्योंकि एक तरफ इंडिया गठबंधन पे बातचीत चल रही है आम आदमी पार्टी से और तमाम और पार्टियों से, एक तरफ congress को अप, अपनी अपना घर भी तैयार रखना है, तो आपके तरफ से बतौर प्रभारी क्या निर्देश रहेगा पीसीसी के लोगों को?
मैंने कहा बहुत ज़रूरी है क्योंकि मुझे 4 दिन पहले चार्ज मिला है, मुझे जानने की ज़रूरत है वहाँ के इश्यूज़ क्या हैं, वहाँ की हमारी संगठन की स्थिति क्या है, उसके पश्चात ही कोई बड़ी स्ट्रैटेजी बनाएंगे, सब मिलके बात करके जो वहाँ से निकलेगा उसी के अनुसार स्ट्रैटेजी बनाई जाएगी।
दिल्ली से लेके पंजाब तक congress और आम आदमी पार्टी के बीच में खासतौर से पिछले कुछ महीनों में देखिए बड़ा लव एंड हेट का राज, इस तरह से बयानबाजी हो रही है। आप पंजाब के मुख्यमंत्री का आपने एक बयान सुना होगा कि माएँ अपने बच्चों को बताएंगी कि एक थी congress, एक छोटी सी कहानी। इस तरह के बयान जब सामने आते हैं तो एक प्लेटफॉर्म पे आना क्या मुश्किल नहीं हो जाता?
देखिए, उसका बिफिटिंग जवाब जो congress का ऑफिशियल जवाब है वो ऑलरेडी दिया जा चुका है। हमारी स्टेट यूनिट इसमें काफ़ी चुस्त है, दुरुस्त है और जो समस्याएं, जो प्रॉब्लम्स, जो गलत नीतियां अगर वहाँ की सरकार बनाती है तो ये हमारा फ़र्ज़ है कि हम लोगों के साथ मजबूती के साथ खड़े होकर उसका सही जवाब दें। और मैं समझ रहा हूँ कि हमारी वहाँ संगठन एक अच्छे स्थिति में काफ़ी हद तक है। वहाँ पर हमारा जो संगठन है मजबूत है और वो समय-समय पर अपनी बात को मजबूती के साथ रखने का काम कर रहे हैं।
देवेंद्र जी, आपने संगठन की बात की, संगठन को लेकर पिछले कुछ दिनों में कुछ बातें सामने आई, पब्लिक डोमेन में आया, एक डिवाइड दिखा पार्टी के अंदर, बतौर प्रभारी उसको कैसे एड्रेस करेंगे आप?
मैंने बताया कि हमने अभी, क्योंकि कुछ दिन पहले मुझे मौका मिला जो पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी है उसकी मीटिंग रही, उसमें ज़्यादातर सीनियर लीडर्स से मुलाकात हुई। बहुत कॉर्डियल उसमें माहौल में सब लोग अपनी अपनी बात रखते हैं। मुझे कोई ऐसा डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन वहाँ नज़र नहीं आया। निश्चित ही हम जब एक congress पार्टी में इंटरनल डेमोक्रेसी की भी एक उचित जगह है, जिसको जो मन होता है वो खुल के लीडरशिप के सामने अपनी बात रखता है। लेकिन जब एक आचरण की बात आती है तो वहाँ पर सब जो लीडरशिप डिसाइड करता है उसके ऊपर उस लाइन को फॉलो करते हैं।
एक आखिरी सवाल, लोकसभा चुनाव नज़दीक आ रहा है और इसे इसके साथ ही एजेंसियां भी फिर से एक्टिव हो गई हैं, ईडी, सीबीआई, तमाम एजेंसियां। आज दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को समन था, ईडी के सामने पेश होना था, वो नहीं गए। उन्होंने अपने तर्क दिए हैं कि ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड है। उसको आप किस तरह से देखते हैं कि इस तरह की?
हमारा शुरू से एक स्टैंड रहा है कि ये बात तय है कि आज भारतीय जनता पार्टी लगातार लोकतंत्र को, संविधान को दत्ता बताकर गलत तरीके से लोगों पर दबाव बनाने का काम कर रही है। लेकिन साथ के साथ ये भी हमारा फ़र्ज बनता है, अगर कोई एजेंसी पूछताछ या हमसे कोई जानकारी हासिल करना चाहती है तो उसमें हमें कोऑपरेट करना चाहिए। माननीय Rahul Gandhi जी रही हों चाहे माननीय सोनिया जी रही हों, जब भी ईडी का निश्चित ही वो मोटिवेटेड था और जितनी बार उन्होंने बुलाया हमारी लीडरशिप वहाँ गई, अपनी बात रखी, आज सारी चीज़ें स्मूथ हैं। तो मैं तो यही कहूँगा कि केजरीवाल जी को भी उसको फेस करना चाहिए, और वो साफ हैं तो साफ निकलेंगे, उनको जाना चाहिए, जो मदद की जा सकती है वो करनी चाहिए।
साफ तौर से Devender Yadav पंजाब के प्रधान, नई जिम्मेदारी मिली है, जल्दी ही पंजाब के दौरे पे जाएंगे। 8 तारीख से उनका ये दौरा शुरू होगा। कैमरामैन फिरोज के साथ अजय झा, Dainik Savera, दिल्ली।